गाइस वेडिंग फोटोग्राफी जितनी आसान दिखती है ना दूर से कि हाँ बंदा शूट कर रहा है, उतना ही मुश्किल होता है एक्चुअल में वहाँ खड़े होकर वेडिंग को शूट करना और स्पेशली candid photography. और आपको ऐसे में काफ़ी चुस्त रहना पड़ता है, हर मोमेंट को कवर करना पड़ता है। बट अगर आपको सही कैमरा सेटिंग्स पता हो ना तो आपका आधा काम आसान हो जाता है और आप बाकी चीज़ों पे बढ़िया ध्यान दे पाते हैं। तो आज की वीडियो में यही करने वाला हूँ। आज मैं आपको कुछ ऐसी कैमरा सेटिंग्स बताता हूँ, अगर आप उसे करते हैं तो आपका आधा काम आसान हो जाएगा और आपकी कैंडिड फोटोज काफ़ी बढ़िया आएगी। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं इस वीडियो को शुरू और देखते हैं कौन सी ऐसी कैमरा सेटिंग है जो आपको करनी चाहिए और जिसकी मदद से आप काफ़ी बढ़िया फोटोज ले पाएंगे। So without wasting any time let's start this video.
जानिए फोटोग्राफी और वीडियो प्रोडक्शन से रिलेटेड हर एक बात। Watch, learn, enjoy.
तो गाइस सबसे पहली कैमरा सेटिंग जो मैं आपको बताना चाहूंगा वो है शटर स्पीड। मैं क्या करता था जब मैं एज ए बिगिनर काम करता था वेडिंग में candid photography का, तो मैं शटर स्पीड को जो है 80 से नीचे लाता ही नहीं था। ऐसा क्यों? स्टार्टिंग में मैंने 60 भी रखी, 40 भी रखी, बट क्या होता है गाइस हमें मिनिमम 80 रखनी चाहिए। मेरी अपनी रिकमेंडेशंस है, हो सकता है आप में से काफ़ी सारे लोग इसमें एग्री ना करें। 80 या 80 से अबव अपनी शटर स्पीड को रखें। ऐसा क्यों? अब कई बार क्या होता है हमें कोई ऐसा कैंडिड मोमेंट दिख जाता है जिसमें थोड़ा सा फास्ट मूविंग सब्जेक्ट होता है, तो आपकी 80 अगर स्पीड रहेगी तो आप उसे कैप्चर कर पाएंगे। अगर आप 80 नहीं रखते, उसे नीचे रखते हैं, तो आपका जो है फोटो में मोशन ब्लर का आना थोड़े से चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। इसलिए अपनी शटर स्पीड को हमेशा जो है 80 से अबव रखें। और अगर आप बिगनर है, आपका हाथ ज़्यादा हिलता है, तो आपका कैमरा अगर स्टेबलाइज नहीं रहता तो 80 शटर स्पीड में काफ़ी हद तक जो है गाइज आपकी फोटो शेक होने से बच जाएगी। इसलिए मैं क्या करता था, मैं अपनी शटर स्पीड 80 रखता था। अगर मुझे लगता था कि फास्ट मूविंग सब्जेक्ट है तो मैं फिर शटर स्पीड बढ़ा लेता था। तो हमेशा ध्यान रखें, पहली चीज़ ये है कि आपने शटर स्पीड को 80 से नीचे नहीं रखना। एक बार गाइज आप ये चीज़ खुद ट्राई करेंगे तो आपको खुद आइडिया हो जाएगा कि हाँ यार 80 शटर स्पीड तो इतनी तो रखनी चाहिए मिनिमम, क्योंकि हम कैंडिड शूट कर रहे हैं, कब हमें फास्ट मूविंग सब्जेक्ट को शूट करना पड़ जाए कुछ पता नहीं है। हालांकि मैं अपने आप को फ्लेक्सिबल रखता था, जब भी जरूरत पड़ती थी तो मैं शटर स्पीड बढ़ा देता था, कोई इशू नहीं है, बट घटाता नहीं था, मतलब 80 से नीचे नहीं लेके जाता था। तो मिनिमम आपने जो शटर स्पीड रखनी है वो रखनी है 80 या फिर उससे अबव। दूसरी कैमरा सेटिंग है जो सबसे ज़्यादा कंफ्यूज करती है लोगों को, वो है कि यार फोकस कैसे करें जब फास्ट मूविंग सब्जेक्ट होता है। तो इतने हमारा हम फोकस पॉइंट ढूंढते हैं, इतने में फोकस निकल जाता है या फिर इतने में सब्जेक्ट जो है निकल जाता है, मोमेंट निकल जाता है। एग्जाम्पल के लिए काफ़ी सारे जो है मेरे कमेंट बॉक्स में ये सवाल आता है कि हम जब भी candid photography करते हैं, जब हम जितने हम फोकस सेट करते हैं उतने में जो है मोमेंट हो जाता है। तो आपने ऐसे में क्या करना है, आपने करना है गाइस सर्वो मोड ऑन। वो इसलिए तो दे रखा है आपके कैमरा में, सर्वो मोड हर कैमरा में होता है, जिसमें क्या होता है वो कैमरा सब्जेक्ट को ट्रैक करता है, जैसे जैसे आपका सब्जेक्ट घूमता रहेगा वो फोकस ट्रैक करता रहेगा, फोकस को छोड़ेगा नहीं। तो आपने वो ऑन करना है। कैनन में सर्वो मोड होता है और निकॉन में I think A F C mode होता है। तो आपने गाइज उस मोड को ऑन करना है और आपको जैसी लगे कि बेस्ट मोमेंट आ गया है आपने तब शूट कर देना है। क्यों? क्योंकि सर्वो मोड ऑलरेडी आपके सब्जेक्ट को ट्रैक कर रहा होगा और आपने सिर्फ फोटोज क्लिक करनी होगी। तो ये तो है फोकस करने की टेक्निक। देखो गाइस, candid photography में कोई भी सेटिंग जो है ना परमानेंट नहीं रहती, आपको बार-बार चेंज करनी पड़ेगी। कई बार लाइट ज़्यादा हो जाएगी, कई बार कम हो जाएगी, या पूरा एरिया आपने कवर करना है। बहुत तरह की ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपको कवर करनी होती है और उस टाइम पे आपको सारी लाइटिंग जो है चेंज करनी पड़ेगी, एक्सपोजर चेंज करना पड़ेगा। तो ऐसे में आपने सर्वो मोड का हमेशा ध्यान रखना है। जब भी आपको लग रहा है कि फास्ट मूविंग कोई भी सब्जेक्ट होने वाला है, मतलब कोई भी मोमेंट होने वाला है, तो आपने उस मोड को ऑन करना है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए मैं candid photography कर रहा हूँ, ठीक है। अब मेरे को पता है कि कुछ ही देर में डांस परफॉर्मेंस है, मैं अपने माइंड में प्रिपेयर कर लूंगा कि मेरे को उस टाइम पे सर्वो मोड पे कैमरे को डालना। तो जैसे ही परफॉर्मेंस चालू होगी तो मेरा कैमरा जो है ऑटोमेटिकली उस सब्जेक्ट को ट्रैक कर लेगा और मैं इजीली शूट कर पाऊंगा। क्योंकि अगर आप उस टाइम पे फोकस करवाने बैठेंगे मैनुअली या फिर, अ, सिंगल पॉइंट सिलेक्शन करेंगे तो आप जो है गाइज ज़्यादा टाइम लगा देंगे और शायद हो सकता है मोमेंट मिस हो जाए। तो as a beginner servo mode को ऑन करें, काफ़ी जो है आपको आसानी होने वाली है इस मोड की वजह से। थर्ड सेटिंग गाइस जो आपने करनी है, अगर आप बिल्कुल बिगनर हैं और आपका हाथ सेट नहीं है तो आपने डालना है कैमरा को शटर प्रायोरिटी मोड। इसमें आपने क्या करना है, आपने सिर्फ शटर स्पीड सेट करनी है, बाकी का जो एक्सपोजर वगैरह वो कैमरा खुद देख लेगा। इससे आपका आधा काम आसान हो जाएगा। इसलिए शटर प्रायोरिटी मोड को बनाया जाता है ताकि आप प्रैक्टिस कर सके, शटर स्पीड को और भी अच्छे से समझ सकें। तो आपने क्या करना है, जब भी आप कैंडिड शूट कर रहे हैं सिचुएशन के हिसाब से आपने शटर को सेट करना है, शटर स्पीड को, और उसके बाद बाकी जो है कैमरा खुद जो है इस सेटिंग को कर लेगा, जो भी एक्सपोजर की वैल्यू होगी वो अपने आप एडजस्ट कर लेगा। इससे क्या होगा, इसका फायदा क्या है, क्यों हमने करना है इसके, इसलिए करना है गाइस ताकि आप फ्रेमिंग पे ध्यान दे सकें या फिर मोमेंट को कैसे कैप्चर करना है उस पर ध्यान दे सकें, अपने कैमरे को समझ सकें। तीन चार महीने करके देखें, आपको अपने आप जो है हाथ सेट हो जाएगा। लॉन्ग टर्म में ये कैमरा सेटिंग मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। आपने तीन चार महीने प्रैक्टिस कर ली, उसके बाद इस मोड को यूज़ करना छोड़ दें और फुली मैनुअल की तैयारी करें, क्योंकि धीरे धीरे आपने लेवल अपग्रेड भी तो करना है। इसी पे शूट करते रहेंगे तो गाइज आप फुली मैनुअली कैसे काम करेंगे। तो शटर प्रायोरिटी का मेन मकसद यही होता है कि शटर स्पीड आप सेट करिए, बाकी की जो एक्सपोजर वैल्यू है, अपर्चर वगैरह, बाकी जो चीज़ें हैं वो कैमरा खुद सेट कर लेगा। बाकी इसके अलावा आपने फ्रेमिंग पे तो ध्यान देना ही है। एंड एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा, अगर आप candid photography कर रहे हो और आपको speed light use करनी है तो आपने guys H S S high speed sync flash use करनी है, नॉर्मल नहीं करनी। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए गाइज कई बार ऐसी सिचुएशन होती है आपको हाई स्पीड जो है शटर स्पीड रखनी पड़ती है, और ऐसे में गाइज अगर आपकी फ्लैश सिंक नहीं करेगी तो आपकी फोटो जो है सही नहीं आएगी, उसमें शटर लाइन आ जाएगी। तो आपने एच एस एस फ्लैश को जरूर यूज करना है और उसके बाद आपने कैंडिड शूट करना है। वैसे तो गाइस जनरल candid photography में हमें अवॉइड करनी चाहिए फ्लैश, क्योंकि हमें एम्बियंस लाइट भी दिखानी होती है, बट if needed तो जरूर यूज करें और H S S flash use करें, मजा आ जाएगा। स्पेशल शूट जो अगर आप कर रहे हैं किसी का तो बात अलग है, बट कैंडिड शूट में कोशिश करें ज्यादा से ज्यादा नेचुरल लाइट या फिर नेचुरल एम्बियंस कैप्चर करने की। नेक्स्ट कैमरा सेटिंग जो आपने करनी है वो है साइलेंट शूटिंग मोड। कई बारी ऐसा माहौल होता है, बहुत शांति का माहौल होता है, और उस टाइम पे अगर आप कैंडिड शूट करना चाहते हैं और आपने अपने कैमरा से आवाज़ निकाल दी फोटो क्लिक करने की, तो वो कैंडिड नहीं रहेगा, वो फिर ध्यान भटक जाएगा। जो भी आप कोई चीज़ शूट कर रहे होंगे, मान लो किसी पर्सन का शूट कर रहे हैं और आपके कैमरे ने आवाज़ कर दी फोटो खींचने की, तो उन्हें पता चल जाएगा कि यार हमारी कोई फोटो खींच रहा है और वो कैंडिड मोमेंट नहीं आएगा। क्योंकि ऐसा ज़रूरी नहीं है एक ही बारी में आपका शॉट अच्छा है, हो सकता है आपको तीन चार शॉट लेने पड़े। तो उस तरह की सिचुएशन में आपने साइलेंट शूटिंग मोड पर डालना है ताकि आपका कैमरा चुपचाप फोटोज़ खींचे और आपके कैंडिड मोमेंट सारे कवर हो जाएं। अब क्या होता है गाइज, ऐसे में ये होता है कि आपका जो कैमरा है ना वो फ्लेक्सिबल होना चाहिए। ऐसा ज़रूरी नहीं है एक मोड में आपने सारा जो है शूट करना है, कई बार आपने कॉन्टीन्यूस हाई स्पीड शूटिंग में डालना है, कई बार सर्वो मोड पे डालना है, कई बार आपने साइलेंट शूटिंग में डालना है, कई बार आपने शटर प्रायोरिटी मोड में डालना है। खेलते रहेगा इस कैमरा से, क्योंकि एक सेटिंग में नहीं बनेगी बात। और ऐसे में गाइज अगर आप बिगिनर है तो आपका ज़्यादा हाथ साफ होगा, आप ज़्यादा प्रैक्टिस कर पाएंगे अपने कैमरा के साथ में। तो हमेशा फ्लेक्सिबल रहें, आपको बार बार कैमरा सेटिंग चेंज करनी पड़े तो कोई दिक्कत नहीं है, इससे आपको ही आइडिया होगा। कैसे आइडिया होगा, जब हम candid photography करते हैं तो हम जो भी कैमरा सेटिंग चेंज करते हैं हमारे माइंड में वो सेटिंग फिक्स होती जाती है कि इतना आईएसओ बढ़ाने पर, इतना अपर्चर बढ़ाने पर क्या एक्सपोजर वैल्यू आ रही है। तो इसीलिए आपने हमेशा फ्लेक्सिबल रहना है और कैमरा सेटिंग्स को चेंज करते रहना है। इन सेटिंग्स के अलावा मैं आपको कुछ टिप्स देना चाहूंगा कैंडिड शूट के लिए। अगर आप शुरुआत कर रहे हैं या फिर आप इंटरमीडिएट है तो आप कोशिश करें जूम लेंस से शूट करने की candid photography का। क्यों? क्योंकि गाइज अगर आपके पास किट लेंस होगा तो आप ज़्यादा जूम कर नहीं पाएंगे, और स्पेशली जब आप कैंडिड शूट करते हैं तो आपको दूर से सब्जेक्ट को शूट करना होता है ताकि आपके सब्जेक्ट को पता ना चले कि आप उसको फोटो क्लिक कर रहे हैं। तो ऐसे में आपने जो है जूम लेंस यूज़ करना है, और अगर आपका बजट अच्छा है तो आप वाइड अपर्चर 1.8 या फिर 2.8 वाला लेंस भी ले सकते हैं। बट कहने का मतलब है जूम लेंस कोई भी हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उससे आप दूर से कैसे शूट करते हैं उसका आपको अनुमान होगा, उसका आइडिया होगा। तो वो चीज़ जो है आपने ज़रूर करनी है। और स्टार्टिंग में अगर आपका हैंड शेक करता है तो शटर स्पीड हाई रखें, हाथ को स्टेबलाइज करें और फिर प्रैक्टिस करें। और हाँ गाइस, candid photography में फ्रेमिंग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, तो अपनी फ्रेमिंग को ज़रूर आपने ध्यान में रखना है, कॉम्पोजिशन देखनी है क्या बना रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती है जो कॉम्पोजिशन पर डिपेंड होती है, तो क्या आप दिखाना चाह रहे हैं। तो इसलिए अपनी कॉम्पोजिशन पर याद से ध्यान दें, क्योंकि कॉम्पोजिशन और पूरी ओवरऑल फोटो एक ऐसी चीज़ होती है जिससे आपकी पूरी फोटो की कहानी पता चलती है कि एक्चुअल कैंडिड मोमेंट में क्या स्टोरी निकल के आ रही है। तो ये गाइस जो मैंने सेटिंग्स बताई हैं ये आप प्रैक्टिस करें, जब तक आप हैंड्स ऑन नहीं करेंगे, जब तक आप खुद कैमरा उठा के इन चीज़ों को देखेंगे नहीं, आपको खुद अच्छे से समझ नहीं आएगी। तो हैंड्स ऑन करें, प्रैक्टिस करें, गलती हो भी तो भी कोई दिक्कत नहीं है, गलती करोगे तभी तो गाइस सीखोगे। तो इसलिए गाइस कैमरा उठा के प्रैक्टिस करें। और अभी तो लॉकडाउन चल रहा होगा आपकी सिटी में भी, तो आप जो है अपने कैमरा को घर में ही प्रैक्टिस कर सकते हैं, घर में ही काफ़ी कुछ जो अपने कैमरा की डिटेल्स या फिर सर्वो मोड को चेक कर सकते हैं। तो I hope guys इस वीडियो से आपकी काफ़ी हेल्प हुई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, इन्फॉर्मेशन सबके पास प्रोवाइड करें। तो ठीक है गाइस, मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में। आप सभी अपना ध्यान रखें।